हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Gadgets Duniya में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप फाइव वीवो स्मार्टफोन्स जो कि अभी के टाइम पे आते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि जो वीवो कंपनी है वो अपने बेहतर डिजाइन और टॉप नॉच लेवल के कैमरा स्पेसिफिकेशंस के लिए जाने जाती है। सो अगर आपको भी कोई एक बेस्ट कैमरा डिजाइन वाला वीवो का बेस्ट स्मार्टफोन चाहिए तो आज की इस वीडियो हमने सेलेक्ट किए हैं top five best Vivo smartphones जो अभी के टाइम पे इंडिया में आपको देखने को मिलते हैं, जहां पर आपको फ्लैगशिप लेवल वाले प्रोसेसर के साथ फ्लैगशिप लेवल वाले स्पेसिफिकेशंस देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए डिटेल से डिस्कस करते हैं सभी स्मार्टफोन्स की स्पेसिफिकेशंस एंड फीचर्स के बारे में। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि आपको फ्यूचर की अपडेट्स भी मिलती रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर बात करें हमारी लिस्ट के फर्स्ट स्मार्टफोन के बारे में तो वो है Vivo X eighty Pro five G smartphone. अगर बात करें इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग की तो तकरीबन आपको यह स्मार्टफोन सत्तर अस्सी हज़ार के बीच में देखने को मिलेगा। तो चलिए जानते हैं इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस एंड फीचर्स की। तो अगर बात करें इसके परफॉर्मेंस के लिए, इसके प्रोसेसर की, तो इस स्मार्टफोन में आपको मिल जाता है Qualcomm Snapdragon eight Gen one का प्रोसेसर जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। इसके साथ आपको मिल जाती है ट्वेल्व जी बी की रैम सपोर्ट। एंड अगर वहीं डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो six point seven eight inches की एक बड़ी एमोलेड डिस्प्ले आपको यहाँ देखने को मिलती है जो कि fourteen hundred forty into thirty two hundred pixels की है। और इसके अलावा आपको वन ट्वेंटी इंच का रिफ्रेश रेट आपको यहाँ इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाएगा। सो ओवरऑल डिस्प्ले इस स्मार्टफोन की काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। सो हाँ, इस स्मार्टफोन के साथ आपको वीडियो एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा because इसमें आपको डिस्प्ले काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। अगर बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स की तो यहाँ पे आपको मिलता है क्वाड रियर कैम का सेटअप जिसमें पचास मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल लेंस है जो कि एक प्राइमरी कैमरा है, अड़तालीस मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है और बारह मेगापिक्सल का एक टू एक्स ऑप्टिकल जूमिंग के साथ एक आपको कैमरा देखने को मिलेगा। और चौथा आपको यहाँ देखने को मिलेगा आठ मेगापिक्सल का एक कैमरा जिसमें आपको सिक्सटी एक्स तक की डिजिटल जूम का सपोर्ट रहेगा and up to five X तक की ऑप्टिकल जूम का भी सपोर्ट रहेगा। इसके अलावा बैक पे आपको एक एल ई डी फ्लैश देखने को मिल जाएगी एंड ये जो कैमरा होगा वो आपकी वीडियो को चौबीस एफ पी एस पर एट के तक की वीडियो रिकॉर्डिंग को सपोर्ट करेगा। सो ये काफी अच्छा फीचर हो जाता है जिनको भी एक अच्छा कैमरा चाहिए, जो भी एक कंटेंट क्रिएट करते हैं, जिनको भी ब्लॉगिंग करनी है, उनके लिए स्मार्टफोन काफी अच्छा हो जाता है। वहीं अगर बात करें इसके फ्रंट कैमरे की तो फ्रंट में आपको बत्तीस मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल लेंस देखने को मिल जाता है एंड सामने से भी अगर आप वीडियो रिकॉर्ड करोगे तो थर्टी एफ पी एस पर आप फोर के क्वालिटी तक वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। वहीं अगर बैटरी स्पेसिफिकेशंस की बात करें इस स्मार्टफोन की तो यहाँ पे आपको मिलती है सैंतालीस एम एच की एक बढ़िया बैटरी जो कि अस्सी वाट की फ्लैश चार्जिंग को सपोर्ट करती है। सो हाँ, इस स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशंस काफी ज्यादा लाजवाब है इस प्राइस रेंज में। और यहाँ पे आपको मिलता है एक स्टाइलिश डिजाइन। तो चलिए ये रहे हमारी लिस्ट के फर्स्ट स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशंस एंड फीचर्स। अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के वीवो के नेक्स्ट स्मार्टफोन की तरफ जो कि है वीवो एक्स एट्टी स्मार्टफोन। अगर बात करें इस स्मार्टफोन की प्राइस की तो तकरीबन ये आपको पचास से साठ हज़ार रुपीज़ में देखने को मिलेगा। अगर आपको बजट कम है, कम बजट रेंज वाले भी स्मार्टफोन्स हमने अपनी लिस्ट में सेलेक्ट किए हैं, वो स्मार्टफोन भी अभी आपको आगे देखने को मिलेंगे। सो अगर आपका बजट कम है तब भी आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा because उनके बारे में भी हमने बताया जो वीवो के स्मार्टफोन्स एक कम प्राइस रेंज में एक अच्छे फीचर्स के साथ आते हैं, उनके बारे में भी हमने डिस्कस किया है। तो आगे आपको वो स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे। सो अगर बात करें इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस की तो यहाँ पे आपको मिलता है मीडियाटेक डायमेंसिटी नाइन थाउजेंड का चिपसेट जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और यहाँ पे आपको आठ जी बी रैम का सपोर्ट देखने को मिलता है। वहीं अगर इसके डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो यहाँ भी आपको six point seven eight inches की एक बड़ी एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है जो कि ten eighty into twenty four hundred pixels की है। एंड यहाँ पे आपको मिलता है वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट। सो यहाँ भी आपको स्मूथ एक्सपीरियंस फील होगा जब भी आप फोन को यूज़ करोगे, स्क्रॉल करोगे। वहीं अगर इसके फोटोग्राफी फीचर्स की बात करें तो यहाँ भी आपको कैमरा क्वालिटी काफ़ी तगड़ी देखने को मिलती है जो कि है ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप, जिसमें पचास मेगापिक्सल का एक आपको प्राइमरी कैमरा देखने को मिलेगा, ट्वेल्व मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल लेंस और तीसरा ट्वेल्व मेगापिक्सल का आपको एक कैमरा देखने को मिलेगा जिसमें अप टू ट्वेंटी एक्स तक की डिजिटल जूम का सपोर्ट रहेगा और अप टू टू एक्स तक की ऑप्टिकल जूम का सपोर्ट रहेगा। इसके अलावा बैक पे आपको एक एल ई डी फ्लैश देखने को मिल जाएगी एंड ये जो बैक वाला कैमरा होगा इससे आप थर्टी एफ पी एस पर मैक्सिमम फोर के क्वालिटी में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर सामने वाले कैमरे की बात करें तो सामने आपको बत्तीस मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाता है, जहां से आप सेम क्वालिटी में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं जो कि है थर्टी एफ पी एस में फोर के क्वालिटी में मैक्सिमम आप सामने से भी वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर बैटरी स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो forty five hundred M H की आपको यहाँ भी बैटरी देखने को मिलती है जो कि सेम एट्टी वाट के फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। सो हाँ, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा फीचर हो जाता है और अस्सी वाट की चार्जिंग स्पीड आपको मिल जाती है। सो आपका फ़ोन काफ़ी जल्दी चार्ज हो जाएगा और इस स्मार्टफोन में आपको काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन देखने को मिल सकता है। तो जो भी वीवो का एक अच्छा फ़ोन लेना चाहते हैं वो इसी स्मार्टफोन की तरफ भी जा सकते हैं। सो अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के नेक्स्ट स्मार्टफोन की तरफ। सो नेक्स्ट स्मार्टफोन हमारी लिस्ट का आता है Vivo V twenty seven pro smartphone. So जिनको भी एक रिसेंट लॉन्च्ड फ़ोन चाहिए, मतलब अभी जो रिसेंटली लॉन्च हुआ हो और एक नया फ़ोन हो मार्केट में, वो अगर वही स्मार्टफोन चाहिए तो आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। अगर बात करें इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग की, तकरीबन आपको यह स्मार्टफोन सैंतीस अड़तीस हज़ार रुपीज़ में देखने को मिल जाएगा। अगर स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो इस स्मार्टफोन में आपको मिलता है MediaTek Dimensity eighty two hundred chipset जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है एंड यहाँ भी आपको आठ जी बी की रैम सपोर्ट देखने को मिल जाएगी। वहीं अगर इसके फोटोग्राफी फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है जिसे पचास मेगापिक्सल का एक प्राइमरी कैमरा दिया गया है, आठ मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस जो कि सेकेंडरी कैमरा है और तीसरा आपको यहाँ दो मेगापिक्सल का एक मैक्रो कैमरा देखने को मिल जाता है। एंड इस स्मार्टफोन में सबसे खास फीचर जो है इसका ये है कि इसमें आपको रिंग एल ई डी देखने को मिलती है। सो आप रात में भी काफ़ी अच्छी फोटो को क्लिक कर पाओगे। सो अगर आपको रात में फोटो को क्लिक करना है, नाइट में अगर आप फोटो ज़्यादा क्लिक करते हैं तो आप इस स्मार्टफोन को प्रीफर करिएगा। और अगर आप इस स्मार्टफोन से वीडियो रिकॉर्ड करोगे तो आपकी वीडियो को थर्टी एफ पी एस पर फोर के क्वालिटी में आपकी वीडियो को रिकॉर्ड करेगा। अगर सामने कैमरे की बात करें तो सामने आपको पचास मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाएगा और ये भी सेम क्वालिटी में आपकी वीडियो को रिकॉर्ड करेगा जब भी आप वीडियो को रिकॉर्ड करोगे। बैटरी स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो forty six hundred M H की आपको यहाँ बैटरी देखने को मिलती है एंड सिक्सटी सिक्स वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले की तो six point seven eight inches की यहाँ भी आपको सेम एक बहुत ही बढ़िया एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है जो कि ten eighty into twenty four hundred pixels की है एंड यहाँ भी आपको वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सो आपको स्मूथ एक्सपीरियंस फील होगा जब भी आप फ़ोन को यूज़ करेंगे, कभी कहीं भी आपका फ़ोन फंसेगा नहीं और जब भी गेमिंग करोगे तो वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट दिया गया है, सो आपको गेमिंग में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। सो ये रहे हमारी लिस्ट के थर्ड स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस एंड फीचर्स। अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के फोर्थ स्मार्टफोन की तरफ, जो कि है Vivo V twenty Pro five G smartphone. अगर बात करें इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग की तो तकरीबन आपको यह स्मार्टफोन पैंतीस छत्तीस हज़ार रुपीज़ का मार्केट में देखने को मिलता है। वहीं अगर बात करें इसके परफॉर्मेंस के लिए इसके स्पेसिफिकेशंस की तो इस स्मार्टफोन में मिलता है मीडियाटेक डायमेंसिटी थर्टीन हंड्रेड का चिपसेट, जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और यहाँ भी आपको आठ जी बी की रैम सपोर्ट देखने को मिलती है। इसके अलावा अगर बात करें इसके बैटरी स्पेसिफिकेशंस की, forty eight hundred thirty M H की आपको यहाँ बैटरी देखने को मिलती है with sixty six watt fast charging support. अगर बात करें वहीं अगर इसके डिस्प्ले की तो six point five six inches की एक बढ़िया एमोलेड डिस्प्ले आपको यहाँ देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighty into twenty three hundred seventy six pixels की होगी और यहाँ भी आपको सेम वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं अगर बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स की तो यहाँ पे आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जो कि सिक्सटी फोर मेगापिक्सल प्राइमरी कैमरे के साथ आता है और सेकेंडरी कैमरा आपको देखने को मिल जाएगा आठ मेगापिक्सल का, जो कि एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है और तीसरा आपको देखने को मिलेगा दो मेगापिक्सल का एक मैक्रो कैमरा। एंड अगर आप इस कैमरे से वीडियो को रिकॉर्ड करोगे तो फोर के क्वालिटी में आप मैक्सिमम वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो थर्टी एफ पी एस पर। सामने कैमरे की बात करें तो सामने आपको बत्तीस मेगापिक्सल का एक बढ़िया कैमरा देखने को मिल जाता है, जहां से आप सेम क्वालिटी में वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं अगर आप सामने वाले कैमरे से वीडियो को रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो। सो इस स्मार्टफोन की खास बात यह है कि इसमें आपको एक एक्यूसाइट डिजाइन देखने को मिलता है, कैपेबल डिस्प्ले देखने को मिलती है और काफ़ी अच्छे कैमरा स्पेसिफिकेशंस इस स्मार्टफोन में आपको देखने को मिल जाते हैं। सो हाँ, ये रहे इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस एंड फीचर्स। अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के लास्ट स्मार्टफोन की तरफ, जो कि आता है वीवो की तरफ से Vivo V twenty seven smartphone. So अगर बात करें इस स्मार्टफोन की प्राइसिंग की तो तकरीबन आपको यह स्मार्टफोन बत्तीस से तैंतीस हज़ार रुपीज़ में देखने को मिल जाएगा और यह स्मार्टफोन भी रिसेंटली ही लॉन्च हुआ है। सो जिनको अभी रिसेंट लॉन्च फोन चाहिए वो इस स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं। अगर बात करें इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस की तो MediaTek Dimensity seventy two hundred का चिपसेट आपको यहाँ देखने को मिलता है, जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और इस चिपसेट के हेल्प से आप अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हैं और अच्छी परफॉर्मेंस देगा ये चिपसेट आपको जब भी आप हैवी टास्क फोन में करेंगे। इसके साथ आपको मिल जाती है आठ जी बी की रैम सपोर्ट यहाँ पर। वहीं अगर बात करें इसके फोटोग्राफी फीचर्स की तो यहाँ पे भी आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें पचास मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस दिया गया है जो कि प्राइमरी कैमरा है, आठ मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है और तीसरा दो मेगापिक्सल का एक मैक्रो कैमरा प्रेजेंट है। एंड इस स्मार्टफोन में भी आपको रिंग एल ई डी बैक पे देखने को मिलेगी, सो आप इससे भी रात में काफ़ी अच्छी फोटोज़ को क्लिक कर पाओगे। अगर बात करें अगर आप इससे वीडियो को रिकॉर्ड करोगे तो मैक्सिमम आप फोर की क्वालिटी में थर्टी एफ पी एस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। सामने वाले कैमरे की बात करें तो सामने आपको पचास मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल लेंस देखने को मिल जाता है और सामने से भी आप मैक्सिमम फोर के क्वालिटी में थर्टी एफ पी एस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस की तो six point seven eight inches की एक एमोलेड डिस्प्ले आपको यहाँ भी देखने को मिलती है, जो कि ten eighty into twenty four hundred pixels की है और उसमें भी आपको वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट दिया गया है। सो इसकी डिस्प्ले भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। जितने भी हमने वीवो के स्मार्टफोन्स डिस्कस किए हैं उनके कैमरा और डिस्प्ले क्वालिटी लाजवाब है। सो आप किसी भी स्मार्टफोन को प्रीफर कर सकते हैं जिसको आप चाहते हैं, जितना आपको बजट है आप अपने बजट के अनुसार कोई भी वीवो का स्मार्टफोन ले सकते हैं अगर आप वीवो का स्मार्टफोन लेना चाहते हैं। अगर बात करें इस स्मार्टफोन के बैटरी स्पेसिफिकेशंस की तो forty six hundred M H की आपको यहाँ बैटरी देखने को मिलती है जो कि सपोर्ट करती है सिक्सटी सिक्स वाट के फ्लैश चार्जिंग सपोर्ट को। सो यहाँ भी आपको काफ़ी अच्छे स्पेसिफिकेशंस देखने को मिल जाते हैं। सो ये रहे top five best Vivo smartphones जो अभी के टाइम पे आपको इंडियन मार्केट में देखने को मिलते हैं with best specifications and features. So अगर आप एक वीवो का स्मार्टफोन लेना चाहते हैं और अपने बजट के अनुसार ले सकते हैं। मैंने आपको सारे स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस एंड फीचर्स को बता दिया है। जो भी स्मार्टफोन आपको पसंद आता है और जितना आपका बजट है आप अपने बजट के अनुसार अपने स्मार्टफोन को ले सकते हैं। अगर आप बजट और ज़्यादा कम है तो मैं अपने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, उन स्मार्टफोन्स को भी आप चेक कर सकते हैं जितना आपका बजट है। मैंने डिटेल से डिस्कस करा हुआ है काफ़ी सारे स्मार्टफोन्स बजट रेंज में, सो आपको डिस्क्रिप्शन चेक करना होगा इसके लिए। सो I hope कि वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल लगी होगी। अगर हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिएगा लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली नई इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए बाय बाय।